Hello दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में जिसका नाम है Civilplusit techno. इसमें मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिससे आपके लैपटॉप या पीसी में जिस भी सिस्टम में आप काम कर रहे हो उसमें जो ज़्यादा डाटा कंजप्शन होती है उससे आप कैसे रोक सकते हैं। तो चलो देखते हैं। तो पहला स्टेप है हमारे पास, हमने सबसे पहले जाना है वाईफाई में, वाईफाई मोड पे जाना है और वहाँ पे सिलेक्ट करना है जो भी आपका नेटवर्क सिलेक्टेड है उस पर क्लिक करनी है। उसके बाद इसके जाके प्रॉपर्टीज़ में राइट क्लिक करके हमें यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद दोस्तों हमें देखना है यहाँ पे मीटर कनेक्शन में। यहाँ पे देखो दोस्तों, मैंने पहले से यहाँ पे मीटर कनेक्शन ऑन कर रखा है। यहाँ पे लिखा है सेट एज meter connection जो कि ऑन है। इसका कहने का मतलब ये है कि जितना भी आपने यहाँ पे लिमिट दी होगी आपका डाटा सिर्फ उतना ही खर्च होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। आपका यहाँ पे ये डिसेबल होगा, आपको ये ऑन करना है। इसे ऑन करने के बाद आपका ये होगा दोस्तों कि जितना भी डाटा आप इसमें लिमिट में दोगे वही डाटा आपका सिर्फ यूज़ होगा, उसके अलावा आपका कोई भी एक्स्ट्रा डाटा यूज़ नहीं होगा। तो चलिए देखते हैं सेकंड स्टेप। दोस्तों सेकंड स्टेप में आपको जाना है सर्च बार में। सर्च बार में जाने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है सर्विसेज। सर्विसेज बाद के बाद में आपको यहाँ पे करना है क्लिक इसके ऊपर। जैसे दोस्तों आपका ये देखो यहाँ पे एक इंटरफेस खुल गया है। इस इंटरफेस पे आपको सिलेक्ट करना है, आपको सर्च करना है विंडो अपडेट। देखिए दोस्तों हम विंडो अपडेट के पास आ गए हैं। यहाँ पे हमने आपके इस करना है और यहाँ पे जाने के बाद इसे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद हमारे यहाँ यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ आती हैं। प्रॉपर्टीज़ में दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे यहाँ पे सिलेक्टेड है मैनुअल। यहाँ पे आपको क्या करना है, मैनुअल की जगह इसको करना है डिसेबल। डिसेबल करने के बाद आप यहाँ पे इसको आपको करना है अप्लाई। जब आप इसको अप्लाई कर दोगे तो जो बैकग्राउंड में अपडेट्स लगी होंगी, जो कि ऑटोमेटिक अपडेट्स होती हैं, वो दोस्तों अपडेट्स यहाँ पे ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगे, जिससे कि आपका कोई भी एक्स्ट्रा डाटा खर्च नहीं होगा। चलिए देखते हैं अब तीसरा स्टेप। तीसरे स्टेप में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको प्रेस करना है control plus alt plus delete.
इसके बाद में दोस्तों आपको जाना है टास्क मैनेजर में। टास्क मैनेजर के पास जाने के बाद आपको जाना है दोस्तों स्टार्टअप पे। जब आप स्टार्टअप पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। इन ऑप्शंस में से आपको सिलेक्ट करना है माइक्रोसॉफ्ट एज और इस पर आपको करना है दोस्तों राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे दोस्तों देखो मैंने ये डिसेबल कर रखा है। आपके लैपटॉप में हो सकता है या आपके पीसी किसी भी सिस्टम में जो जिसको आप यूज़ कर रहे हो उसमें ये अनेबल होगा। तो आपको क्या करना है, इसको अनेबल को जो अनेबल है उसको आपको डिसेबल करना है। डिसेबल करने के बाद में दोस्तों इससे क्या होगा कि आपके जो भी फंक्शंस या जो भी ऐप्स बैकग्राउंड में ऑटोमेटिकली अपडेट पे हैं या फिर जो डाटा कंज्यूम कर रही हैं वो डाटा कंजप्शन उनकी कम हो जाएगी। तो दोस्तों ये तीन स्टेप थे। इन तीन स्टेप को करने के बाद में होपफुली आपको फ़ायदा होगा, आपका जो डाटा कंजप्शन है एक्स्ट्रा वो कम हो जाएगा। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को दबाइएगा। Thank you.